जय हिंद दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका। आज हम लोग इस वीडियो में purchase return करना सीखेंगे। अगर कोई सामान आप परचेज करके रखे हुए हैं और उसमें से कोई सामान अगर ख़राब निकल गया, टूटा फूटा या स्क्रैप या एक्सपायरी डेट के साथ, तो उसे हम लोग रिटर्न कैसे करते हैं। तो दोस्तों purchase return के लिए हम लोग डेबिट नोट का इस्तेमाल करते हैं। आइए देखते हैं। सबसे पहले हमें purchase return करने के लिए tally के फीचर से डेबिट नोट को यस करना होगा। इसके लिए यहाँ से फीचर्स में जाना है, इन्वेंट्री फीचर में जाकर इंटर करना है। इंटर करने के बाद use debit note and credit note का एक ऑप्शन दिखाई देगा। तो ये जो दोनों साथ ऑप्शन है इसको यस करके इंटर करना है। उसके बाद यूज डेबिट नोट का ऑप्शन है, इस ऑप्शन को यस करके और एक्सेप्ट कर लेना है। फिर एस्केप से बैक जाना है गेटवे ऑफ tally में। दोस्तों कोई सामान रिटर्न करने के लिए पहले सामान को परचेस करना होता है, तो आइए पहले कुछ हम परचेस कर लेते हैं, फिर उसे रिटर्न करेंगे। अकाउंटिंग वाउचर में जाना है, इंटर करना है। परचेस करने के लिए F9 पे प्रेस करना है यहाँ से, तो आपका परचेस खुलेगा। ये रहा F9। Suppliers invoice number one one डाल लेते हैं, जीरो वन वन डेट डाल लेते हैं। पार्टी नेम हम कैश ही डाल लेते हैं। अगर किसी पार्टी से खरीदते हैं तो उसी पार्टी को रिटर्न करना होता है। जैसे हम अल्ट सी करके एक पार्टी का नाम बना लेते हैं, राज। इंटर करते हैं। राज का लेजर अंडर संडी क्रेडिटर में जाएगा और इसे हम एक्सेप्ट कर लेते हैं। फिर इंटर करके हम आगे बढ़ेंगे। लेजर पूछेगा परचेज का, अल्ट सी करेंगे और एक लेजर बनाएंगे परचेज का। इंटर करेंगे। परचेज का लेजर जो है अंडर ग्रुप परचेज अकाउंट में जाएगा, इसे सेलेक्ट करते हुए हम एक्सेप्ट करेंगे। सामान का नाम ऑल्ट सी करेंगे और यहाँ पे एक सामान का नाम बनाएंगे, जैसे मान लिया जाए माउस। इंटर करते हैं। अंडर ये प्राइमरी में डालेंगे इसे, यूनिट ऑल्ट सी करके और हम पीसीएस का बनाएंगे। पूरा नाम होगा PIC, number of decimal पहले जीरो रखते हुए इसे एक्सेप्ट करेंगे। डिस्क्रिप्शन में कुछ नहीं लिखना है। क्वांटिटी 100 पीस ले रहे हैं, रेट 200 के रेट से, अमाउंट 20,000 का होता है। एक बार इंटर करेंगे। इंटर करने के बाद यहाँ से न्यू रेफरेंस डालेंगे। बिल नेम ऑटोमेटिक आ जाएगा, यानी बिल नंबर, ड्यू डेट कुछ नहीं है और इसे हम एक्सेप्ट कर लेंगे। तो ये परचेस की एंट्री हो गई 100 पीस की। अगर हम अभी जाकर के चेक करते हैं सेल्स करते समय तो 100 पीस अवेलेबल बताएगी, या फिर हम स्टॉक भी देखेंगे। बैक जाकर के गेटवे ऑफ tally में यहाँ से डिस्प्ले में जाना है आपको, स्टेटमेंट ऑफ इन्वेंट्री में जाना है, स्टॉक क्यूरी में जाना है और माउस को सेलेक्ट करना है। तो यहाँ परचेज में आपको टोटल का टोटल अभी यहाँ पे 100 पीस दिखाएगा जो अवेलेबल है यहाँ पे। दोस्तों ये परचेज प्रोडक्ट बताता है, ये सेल्स प्रोडक्ट, और यहाँ पे अवेलेबल आइटम बताता है। तो अवेलेबल अभी 100 पीस बता रहा है, लेकिन मुझे 20 पीस रिटर्न करना है। तो रिटर्न करने के लिए हमें क्या करना होगा, गेटवे ऑफ tally में जाने के बाद अकाउंटिंग वाउचर इंटर करना है। रिटर्न करने के लिए डेबिट नोट का इस्तेमाल करेंगे, इसे purchase return बोला जाता है। क्लिक करेंगे, इनवॉइस नंबर जो ओरिजिनल था वो डाल लेंगे, डेट डालेंगे, जिस पार्टी से हम खरीदे से उस पार्टी का नाम डाल लेंगे। उसके बाद इंटर करके नीचे आएंगे तो परचेज का लेज़र पूछेगा। परचेज का लेज़र पूछेगा तो हम यहाँ पे परचेज का भी लेज़र डाल सकते हैं और एक नया purchase return का भी लेज़र बना लेंगे। तो अगर आपको नया बनाना है तो अल्ट सी कीजिए और एक लेज़र बना लीजिए purchase return का। इंटर करेंगे। अब ये purchase return का लेज़र परचेज अकाउंट में जाएगा और इसे हम एक्सेप्ट कर देंगे। अब यहाँ पे माउस सेलेक्ट करेंगे, क्वांटिटी अगर 20 पीस रिटर्न करना है तो 20 पीस डाल लेंगे। रेट ऑटोमेटिक बाय डिफॉल्ट आ जाता है पार्टी नेम के साथ, यानी जो पार्टी नेम रहेगा जिस रेट से आप खरीदें वो ऑटोमेटिक आ जाएगा। इंटर करने के बाद हम इसे अगेंस्ट रेफरेंस डालते हुए, क्योंकि आपका पैसा भी कम करना है तो अगेंस्ट रेफरेंस में डालते हुए पेंडिंग बिल से हम बीस हज़ार में से अपना चार हज़ार रुपया माइनस कर लेंगे और इसे हम एक्सेप्ट कर लेंगे। अब अगर हम पेमेंट करने जाते हैं राज को, तो ये जो है कि टोटल का टोटल बीस हज़ार नहीं पेमेंट करना है, हम राज को सेलेक्ट करेंगे तो ये चार हज़ार रुपया मेरा जो रिटर्न सामान है उसका पैसा कट गया। तो मात्र हमको सोलह हज़ार रुपया पे करना है, तो हम सोलह हज़ार यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। अगेंस्ट रेफरेंस को डालते हुए पेंडिंग बिल सेलेक्ट करते हुए इंटर करके आगे बढ़ेंगे और ये पैसा हम कैश के रूप में दे रहे हैं तो कैश को सेलेक्ट करके हम इसे एक्सेप्ट कर लेंगे। तो ये पैसा आपका पेमेंट हो जाता है। तो दोस्तों इस तरह से हम जो है कि परचेज़ की एंट्री करते हैं और purchase return की एंट्री करते हैं और जो रेस्ट अमाउंट बच जाता है उसे हम पेमेंट भी कर लेते हैं। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक कर दीजिए और इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, आपका दिन शुभ हो।